हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। यहाँ बना रही हूँ मैं पानी की रोटी, चार या पाँच, और कैसे बना रही हूँ, थोड़े से घी लगा के चकले पे बेल ले रही हूँ, फिर हाथ पे पानी लेके उनको हाथ से थोड़ा थोड़ा कर दे रही हूँ। और यहाँ पे मेरी देवरानी वगैरह सब बैठी हैं, बातचीत करते जा रहे हैं और रोटियाँ सेकते जा रहे हैं। क्योंकि आपके कमेंट आते थे पानी की रोटी गैस पे अच्छी नहीं लगती, तो यहाँ पे बना ले रही हूँ। और राजमा बनेगा, वो बड़ी दीदी बनाएँगी और धनिए की चटनी हो जाएगी, तो फिर इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता। ये देखिए एकदम गोल गोल रोटी आएँगी, मतलब जिसको भी नहीं आती है ना उसको इस तरीके से रोटी बनानी आ जाएँगी। तो चार या पाँच ही सेकी है, ज़्यादा नहीं सेकी हैं। तो चलिए मेरी रोटी बन गई है और ये सारी राख आख हटा के चूल्हे को पोत देंगे और यहाँ का काम ख़त्म हो जाए, नहीं तो आंधी वगैरह आती है ना तो उड़ती रहता है, पूरे घर में आग वगैरह लग जाए। तो आप लोग बताना रोटी कैसी बनी है। मैंने कोशिश की बहुत अच्छे से अच्छी अच्छी बने, मतलब गोल गोल बनी भी गोल गोल और, और ना फूली फूली भी बनी। मुझे चूल्हे पर रोटी नहीं बनानी आती है, पर मैंने कोशिश की आप लोगों के लिए। आप लोगों को मैं रोटी बनाती हूँ ना तो अच्छा लगता है। और यहाँ पे सबसे बातें करती जा रही हूँ, सर पे तो रखते ही है क्योंकि झट से कोई आ जाए तो साड़ी कौन समेट पाएगा। देखो है ना गोल गोल, थोड़ा सा चूल्हा वो हो पा रहा है, धुआँ दे रहा है, जलता नहीं है ना कभी कभी, तो इसीलिए मेरी रोटी बन जाएँगी। इनमें घी वगैरह लगा, देखो सुंदर लग रही है ना रोटी। अभी मैं घी लगा के दिखाऊंगी। थोड़ा सा इनको ना गैस की रोटी पे मट्टी अट्टी नहीं लगती, पर इन रोटियों पे तो लग जाती है, पर इनको झाड़ लेते हैं तो साफ़ हो जाती हैं। ये देखिए साफ़ हो गई ना, लग रही है ना गैस की जैसे, तो इन पे लगा दिया घी और टिफ़िन में पैक करके रख दूँगी, जो कि ये ठंडी ना हो, गर्म की गर्म बनी रहे। ठंडी हो जाती फिर इतनी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे बड़ी दीदी गैस पे छौंक रही हैं राजमा, और ये फैला हुआ दिख रहा है ना, तो क्योंकि ज़मीन पे बैठ के ही सब करते हैं ना, तो इसलिए। तो यहाँ पे तेल डाल दिया है, जीरा डाल दिया और प्याज को भी ना वो करा है, कद्दूकस किया है सब कुछ दीदी ने, कद्दूकस करके। और बहुत सारा प्याज, दीदी सब्जी अच्छी बनाती हैं। तो ये है ना वो मसाले वसाले खूब अच्छे से पका पुकू के अदरक प्याज लहसुन सब डाला है। और सिल पे कम पीसते हैं क्योंकि उनके हाथ में मेरे जैसा इन्फेक्शन हो गया है। यहाँ का पानी थोड़ा सा सही नहीं है ना, तो इसीलिए हो जाता है। और मीठा पानी तो है ही नहीं यहाँ, मेन चीज़ है पानी की बहुत दिक्कत रहती है, मैंने कई वीडियो में बताया है। और आपको पता है नहाने आने का तो चल चल जाए, पर पीने की बहुत दिक्कत होती है, इसीलिए। तो चलिए ये देखिए इसमें दीदी टमाटर कस ले रही, तब तक मेरा प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट फ्राई होगा, तब तक वो हो जाएगा। और अभी तो गेहूँ वेहूँ का टाइम चल रहा है ना, गेहूँ का सब्जी का बहुत वो हो रहा है।
ये इस तरीके से बहुत सारे कद्दूकस करके डालते क्योंकि इनमें ग्रेवी होनी चाहिए ना, ग्रेवी से अच्छे लगते हैं। और फिर घर में लोग भी, मेंबर भी बहुत सारे हैं तो उसके हिसाब से भी बनाना होता है। ये देखिए, और धीमी धीमी आँच पे दीदी बनाती रहेंगी और हम लोग अपना, मैं रोटी वोटी करती रहूँ। थोड़ी सी पानी की और चकले बेलन की की है। यूपी साइड में ना पानी की रोटी बहुत बनती है, बहुत खाई जाती हैं। जो लोग यूपी से होंगे वो लोग मुझे कमेंट करिएगा। मतलब पान, नमक की रोटी ना यहाँ पे जैसे कुछ नहीं हो तो नमक की रोटी ले लो और अचार से खा लो, चटनी से खा लो, तो ये चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा होती है गाँव टाइप में, क्योंकि सब्जी वब्जी का टाइम नहीं हो पाता, बन नहीं पाती है, तो अपना ये खा सकते हो। <clears throat> इसलिए नमक की रोटी सब किसी को हाँ घर में पसंद होती है और किसान को तो ज़्यादातर पसंद होती है। तो ये देखिए, ये मेरा हो गया है, टमाटर मेरे कस गए हैं और उधर मसाला फ्राई हो गया है। <clears throat> और धनिया लेने गई थी वंशिका, धनिया लेके आई क्योंकि पता नहीं लाली बना रही है, कौन बना रहा है, तो ये राजमा को दीदी ने उसमें डाल दिया। थोड़ा सा वो वैसे रह गया था क्योंकि बहुत सारा काम होता है, एक आध क्लिप इधर से उधर हो जाती, तो ये तड़का दे दिया है। और ये धीमी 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 आँच पे बनता रहेगा, दीदी इसको ढाँक देंगी। देखो प्याज लहसुन बहुत सारा करके डाला है। दीदी नमक चख रही है कि नमक कैसा है, ज़्यादा है कि कम है, क्योंकि थोड़ा सा इतने सारे हैं तो बनता है ना, तो पता नहीं चलता है, इसीलिए। ये कलर अच्छा आया है ना। अब इसमें पड़ जाएगा धनिया और राजमा मसाला। हमारा रोटी भी तैयार है, सब्जी भी तैयार है। अब मुझे अपना काम करना है। और थोड़ा सा कल मेरा कोई ब्लॉग नहीं गया था, वीडियो गया था जो कि वो कुछ कुछ ख़रीदा था, उसका ब्लॉग नहीं गया। थोड़ा सा ना अभी मन अन काम नहीं कर रहा, कुछ करने का वो नहीं कर रहा है, तो इसीलिए हो जाता है ना कभी कभी। दो तीन दिन हो गए हैं ऐसा ही हो रहा है, कुछ करने का मन नहीं कर रहा। और आपको पता है नवरात्रों में ना हो जाता है, पर कोई नहीं, काम तो करना ही करना है। पर आप लोग बताना दिल्ली में लॉकडाउन लग गया है क्या? मॉर्निंग और मॉर्निंग और नाइट का हमें यहाँ नहीं पता, क्योंकि टीवी वगैरह में दीदी वो फ्री वाला रिचार्ज है वो है बड़ी वाली दीदी की, हाँ कम जा पाती हूँ देखने के लिए। तो आप लोग लॉकडाउन के बारे में बताना, क्योंकि अभी पता नहीं क्या बहुत ज़्यादा वहाँ टेंशन में दिमाग है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा समझ में ही नहीं आ रहा है। ये लॉकडाउन फिर से हो गया है, कितना सारा कोरोना बढ़ गया, बहुत कोरोना बढ़ गया, बहुत ज़्यादा कोरोना। तो ये चाट मसाला थोड़ा सा डाल दिया है, वो गरम मसाला डाल दिया है और सब्जी हो गई है बन के रेडी। और ये राजमा में से पा, ये जो नीचे पानी दिखना है ना, वो राजमा में से निकल गया है। तो आप लोग बोलेंगे क्या है, तो वो राजमा में से निकल जाता है ना थोड़ा थोड़ा। तो चलिए ये रज, ये इसको ढक देते हैं, इसको बनने देते हैं, तब तो हम अपना काम कर लेते हैं, और भी बहुत सारे काम हैं। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा दिल्ली का हाल क्या है। दिल्ली में तो वैसे ही हद से ज़्यादा कोरोना होता है। तो कल कमेंट आया था, आप पूरा वो करिएगा, दिखाइएगा, कैसे क्या करते हो तो कैसे क्या क्या नॉर्मली पूजा करती हूँ। परिक्रमा वगैरह लगाने का मैंने सारा कुछ दिखाया, कोशिश की है। देखिए वहाँ पे ने मैंने दिया जला दिया है। और नीचे अग्यारी करते हैं, अग्यारी और हवन वो आरती के लिए दूसरा दिया जलाते हैं। छोटी सी हवन करते हैं, हवन के बिना नहीं होता है ये सब। नौ दिन का व्रत होता है ना तो छोटा सा हवन और नौ वो लौंगों का जोड़ा तो चढ़ाना ही होता है। और ये देखिए, इस तरीके से करके और फिर अपना आरती कर लीजिए, सामग्री वाला वगैरह चढ़ा दीजिए और फिर गंगा जल के लोटे से जौ में पानी डाल दीजिए। तो ये है, अभी नौ दिन तक तो मैया रानी का ही नाम लिया जाएगा और इन दिनों में मैया का रानी का नाम ना लो तो ऐसा तो वो हो ही नहीं सकता है। तो चलिए आराम से पूजा कर लेते, पूजा के टाइम अगर कैमरा चालू कर लो ना तो पूजा अच्छे से नहीं होती। तो यहाँ पे मेरी आरती हो रही है। लास्ट टाइम मैंने अपना कैमरा ऑन कराया था आप लोगों के कमेंट के ऊपर और आप लोगों के कमेंट आए और मैं उसको पूरा ना करूँ ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो छोटी छोटी कोशिशें करते ऐसे अग्यारी को जलते हुए को मंदिर तक लेके जाते हैं। बहुत डर होता है मेरा हाथ पे मतलब आंधी तूफ़ान, आंधी वगैरह आती है ना तो एकदम से जो जलती आग है ना हाथ पे आ जाती है, हाथ पे मेरे दाग भी पड़ गए हैं। तो ऐसी अभी बाहर बहुत हवा चल रही है और ऐसे ही मुझे वहाँ मंदिर दूर है, वहाँ तक लेके जाना, नंगे पैर लेके जाती हूँ। तो चलिए अब दिखाती हूँ आप लोगों को और मंदिर दिखाऊँगी। कोशिश करूँगी भा, <clears throat> भाई साहब वो करें तो मंदिर आ गए हैं, लोटा रख लिए, ये अपना कर रहे हैं। मैं फूल वगैरह तोड़ रही हूँ, अगरबत्ती लेके आई थी, माचिस लेके आई थी। <clears throat> तीन मंदिर हैं तो तीनों पे हमारी यही पूछती है मैया रानी। तो तीनों मंदिर पे अलग अलग करना और मैं अकेली नहीं आई थी, बच्चे बहुत सारे मेरे साथ आए थे। <clears throat> दीदियाँ घर पे काम कर रही थी तो ये देखिए, इस तरीके से जल चढ़ा के और वो अपने माचिस को उधर से साइड से जलाएँगी। मैंने वो दो अगरबत्ती पकड़ा दी है क्योंकि दो दूसरे वाले मंदिर पे चढ़ानी, दो तीन मंदिर है ना गाँव से यहाँ से स्टार्ट करेंगे और फिर वापस जाते जाते दो तीन मंदिर पड़ेंगे तो उन सब पे करना है। तो उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए जो कि मेरे हेल्प हो सके। अभी तो दिल्ली में भी नहीं हूँ, किसान लोगों की लाइफ बहुत वैसी होती है, बहुत ज़्यादा। अभी तो ये काम वाम भी नहीं कर रहे हैं, जो कुछ है मेरा ही है तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिएगा, हेल्प करिएगा। पता नहीं अब दिल्ली कब जा पाएँ क्योंकि लॉकडाउन लग गया है और नवरात्रों में बीच में जा नहीं सकते हैं। और थोड़ा देखिए जिस काम के लिए आए तो वो काम भी तो करना ज़रूरी है, फिर कब आएँगे। तो तो ये देखिए इस तरीके से परिक्रमा, दो परिक्रमा लगाते, एक नहीं लगा, जो जोड़े के साथ लगती हैं दो परिक्रमा। तो एक लगा दी, अब दूसरी वाली ये देखिए। छोटा सा मंदिर है गाँव में, छोटे छोटे से ही मंदिर होते हैं। और फर्श इतना गर्म हो रहा था, पैर मेरे जल रहे थे क्योंकि नौ दिन चप्पल अप्पल नहीं पहन रही हूँ ना तो पैर मेरे इतने जल रहे थे और ना पैरों में ऐसे मेरी गांठें जैसी पड़ गई है बहुत ज़्यादा। तो चलिए पूजा हो गई है और चलते हैं वापस।
ये हमारे गाँव के बाहर का नज़ारा है और धूप इतनी तेज़ है, इतनी तेज़ है, हद से ज़्यादा तेज़ है। ये देखिए बहुत तेज़ है और पैर ऐसे लग रहे थे जैसे तवा नहीं होता रोटी का तवा, उस पर रखते हैं तो इतने गर्म ज़मीन थी। तो यहाँ घर आ गई हूँ, घर आके अपनी बेडशीट वगैरह मुझे बिछानी है। ये देखिए एक बेडशीट को धो दिया था, उस दिन धोया था ना, तो धोती रहती हूँ क्योंकि कमरे में मेरा अग्यारी वगैरह पूजा का है, तो फिर ये तो करना ही करना है। ये देखिए मैं ना जब मेरी शादी हुई थी तो ये जबी की बेडशीट है, अब भी देख लीजिए चला रही हूँ मैं। तो चलिए ये बेडशीट बिछा के और मैं पूरे दिन कैसे रहती हूँ, क्या करती हूँ, तो उस तरीके का दिखाऊँगी। और नवरात्रों में खाट पे नहीं लेटते हैं, बेड पे लेट सकते हैं क्योंकि बेड ना लकड़ी का होता है, खाट ना बान का होता है, तो उस पर नहीं लेट सकते। मुझे नहीं पता क्यों, क्योंकि सास वगैरह कहती इसलिए। और ये वाले कपड़े मुझे तय करने और अभी दिखाऊंगी मैं कैसे रहती हूँ। छो मतलब पूरा आपको कोशिश की है आ, कैसे करते कैसे नहीं। तो मेरा बेड साफ़ हो गया है, कुर्सी पे से ये मैंने कपड़े तय कर दिए थे, आधे आधे रह गए हैं। तो ये भी कमरा समेट दिया, टाना आड़ पे कुछ नहीं है, मतलब ये चुन्नी वगैरह रखे लेके आई थी आ, क्योंकि जाते हैं ना तो थोड़ा सा काम हो जाता है। और कमरे में मेरे लगा है बल्ब, तो ये पीला पीली रोशनी है ना तो इसी चीज़ की आती है। तो ये यहाँ पे कुर्सी लग दी जो कि कोई कमरे में आए ना तो कुर्सी के ऊपर बैठ जाए, अच्छा लगता है ना। बेड पे डायरेक्ट बैठता नहीं है कोई, क्योंकि जो आते हैं वो फिर, इसलिए मैंने कुर्सी लगा रखी। कुर्सियाँ और भी आप टाड़ पे देख सकते हैं। दीदी आ गई, देखो कुर्सी पे बैठ गई ना, तो इसलिए मैं कुर्सी कमरे में हमेशा रखती हूँ। तो झाड़ू पोंछा मैंने कर दिया, कमरा साफ़ कर लिया। और दिन में जब मुझे नींद आती है ना तो मैं ऐसे ज़मीन पे माता रानी के पास ही लेट जाती हूँ, यहीं पे लेटती हूँ, इस तरीके से ही लेटती हूँ। तो ऐसे ही देखिए पूरा टाइम मेरा ऐसे ही निकल जाता है। और वो बर्तन रखे हैं जो कि मैंने पता नहीं क्या इनको खाना दिया था, और ज़मीन पे पोंछा लगा के, और देखिए मेरा दिया जल रहा है। और ऐसे ही सोते हैं, ऐसे ही नौ दिन तक रहते हैं। मैं तो बहुत कम कर रही हूँ और बार बहुत ज़्यादा करते हैं।
और बहुत तेज़ आंधी चल रही है, बहुत तेज़। गेट बंद कर रही हूँ, दीदी बाहर बैठी है भैंसों के पास, और मैं अंदर आ गई हूँ। मुझे बनानी है शाम की चाय। और नेट ख़त्म हो गया, एक वीडियो एडिट पे लगाई है, वो अलग है, पता नहीं ये पहले जाएगी या वो पहले जाएगी। यहाँ बन रहा है दूध उबल रहा है और चाय पी ली, यहीं बैठ जाती हूँ। तो आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि आपकी फैमिली में आपको अलग कर दिया, क्या अलग खाना बना रहे हो? नहीं, ऐसा नहीं है, अलग खाना नहीं, ये बड़ा वाला सिलेंडर खाली हो गया है, फिर इसका ना पाइप ढीला है तो फिर उधर रखो तो फिर सही नहीं चलता। वो वाला चूल्हा है जो छोटा वाला, वो हमने पहले ले लिया था। और वो बर्तन मैंने दिखाए थे, एक चमचा एक कटोरी, वो किचन हॉल करना उसके लिए आए थे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मुझे घर वालों ने अलग कर दिया फिर मैं अलग खाना बना रही हूँ। तो जल्दी होता है तो दीदी इस पे बना लेती है, रोटियां सेक लेती है, जैसे कल के ब्लॉग में देखा था, रोटियां इस पे सिक जाती, सब्जी उस पर हो जाती। मैं जैसे कि मैंने पकौड़े वगैरह उस पर ही छौंके हैं। और दीदी ने इधर रोटी कर ली, क्योंकि देखो आंधी इतनी तेज़ आ रही है तो फिर ना गैस पे कर लेते और उस पर ज़्यादातर आप मुझे किचन में काम करते हुए दिखते थे। किचन में गैस खाली है तो फिर किचन में जाके होगा गया तो इसलिए छोटे वाले सिलेंडर में दो तीन किलो गैस पड़ी थी तो वो ही जला ली और भरवाया नहीं क्योंकि चुनाव का टाइम है, बहुत ज़्यादा भीड़ वगैरह रह रही तो इसलिए टाइम नहीं मिला। खेत वेत के गेहूँ कट रहे हैं, सब्जी हो रही है तो ये वजह और कोई वजह नहीं है। और कि यहाँ के पे आके हाँ ये है थोड़ा सा आप लोग बोलने लगे अब गाँव के ब्लॉग देख देख के अच्छे नहीं लगे, बहुत टाइम है, पर मुझे भी लगता है हाँ आके इतना टाइम गलती कर दी, पर अब नवरात नवरात्रों में पीठ दे के नहीं जाते, नवरात्रे यहीं करने हैं तो इसलिए मुझे भी मतलब ये सारा मेरे इन्फेक्शन हो गया, ये देखिए ये देखिए इन्फेक्शन हो गया है और सुबह मेरे वो भी पड़ गया तो कभी कभी लगता है यहाँ आके गलती कर दी, पर अपने घर तो आना ही आना है, आप लोगों कमेंट भी ऐसे ही आते हैं। तो ये रीज़न है, बहुत सारे कमेंट आए, दीदी आप खाना अलग क्यों बना रही हो, अलग क्यों बना रही हो? तो ये है और कोई बात नहीं। और दीदी अब बाहर बैठी मैं अंदर हूँ, बाहर बहुत सारे लोग हैं, वो अपना अल्लाह वगैरह अपने देख रही हैं। और ये देखिए गेट बंद करके आई क्योंकि आंधी आ रही थी, अभी मैंने सारा साफ़ किया है। और इधर मैं दूध भी देख रही हूँ, दूध भी गैस वो कर दी क्योंकि अब यहाँ आ रही चूल्हे पे रोटी नहीं बन पाई। तो चलिए ये रीज़न है, आप देखते कब जाते कब नहीं जाते, आ जाओ फिर जाने के बुरा हाल हो जाता है। और आज है नवरात्रि का दूसरा दिन, ये जाएगी कल तीसरे दिन ब्लॉग। तो चलिए वीडियो को एंड करती हूँ, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और हमारे जैसे नवरात्र होते हैं वैसे मैंने आप सबके साथ शेयर किए, सबकी अलग अलग विधि अलग अलग वो तरीका है। और ये देखिए इसमें चीनी रखते हैं, अच्छा है ना। यह सामान नहीं था, फिर देखिए अलग अलग तो अब देवरान जेठानी सास ससुर है नहीं तो ये भी सच्चाई कोई बुरी वो नहीं है, अलग अलग तो होना ही होता है। पर अभी नहीं, मैं दस पाँच दिन के लिए आती हूँ तो दस दिन में ही परेशान हो जाए और वो कर दें, और मैं काम वाम तो करती रहती हूँ, तो ये रीज़न है। वो गेट खुल गया, देखो कितनी तेज़ आंधी, देखो ये देखो ये बात है, गेट बंद कर दो, देखो कितनी तबाही, वो बंद कर दे लाली, बंद कर दे, बंद कर दे, बंद कर दे, देखो ये है। और अभी दियाबाती, शाम की दियाबाती नहीं हुई, अभी शाम की दियाबाती करूंगी। तो तीन मिनट हो गई है। बाय, जय माता दी, मैया रानी सबकी इच्छा पूरी करे। मैंने भी कुछ सोचा है, जल्दी से सुन ले माता दी, आप लोग प्रार्थना करिएगा मेरी इच्छा पूरी कर दे प्लीज़। तूने वो गाना नहीं, तूने मुझे बुलाया शेरा वाले, मैं आया मैं आया जोता वाले। अच्छा है ना ये गाना। आगे ऊंचे पर, ऊंचे पर्वत गहरा रास्ता, उस ऐसी कुछ है, आ नहीं रहा पर इतना ही। जय माता दी, बाय।